हेलो दोस्तों, आप लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर। और दोस्तों, मेमोरी पावर मतलब कि स्मरण शक्ति, याद करने की क्षमता, हर लोगों को इसकी बहुत ज़रूरत होती है। अगर आपकी मानसिक शक्ति है वो अच्छी रहेगी, आपका याददाश्त अच्छा रहेगा, आपका मेमोरी पावर अच्छा रहेगा, तो आपको पढ़ने में मन लगेगा और आपको जीवन में काफ़ी सफलता मिलेगी। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को कहता हूँ कि मेमोरी पावर बढ़ाने के लिए कभी भी किसी अंग्रेजी दवा का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ होती है, ये एक नेचुरल पावर होता है। और इसे आपको इंक्रीज़ करना हो तो आप जो हमारे हर्बल और जो आयुर्वेदिक चीज़ें हैं उनका इस्तेमाल करें, ताकि आपका जो मेमोरी पावर है वो बूस्ट हो सके। तो दोस्तों, मेमोरी पावर को बढ़ाने के लिए आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा, सस्ता और एक निरापद सरल उपाय लाया हूँ, जिससे आप लोगों को आपकी जो मेमोरी पावर है उसको आप इंक्रीज कर सकते हो, आप अपनी जो मानसिक क्षमता है उसको बढ़ा सकते हो, जिससे आपकी कंसंट्रेशन अच्छी होगी। तो दोस्तों, अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हो सके तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियोस लाता रहूँ और किसी न किसी तरीके से आप लोगों को फ़ायदा पहुँचाता रहूँ। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख रहे हो, ये गुड़हल का पत्ता है, इसे गुड़हल का पेड़ कहते हैं, ये गुड़हल का फूल है, इसे चाइना रोज़ भी कहते हैं, इसे हिबिस्कस भी बोलते हैं, इसे उड़हुल भी कहते हैं। तो दोस्तों, इसे बेसिकली गुड़हल के नाम से ये जाना जाता है। चाइना रोज़ या हिबिस्कस का पौधा है ये। ये फूल होता है, ये हर घर में होता है। इसलिए मैंने सोचा दोस्तों कि इसके बारे में मैं बताऊं आप लोगों को, ताकि जो इसकी जो इसका जो उपयोग है, जो इसका जो इसके अंदर भगवान ने जो ताकत रखी है, उसका फ़ायदा आप लोगों को मिले। तो दोस्तों, अगर आप अपनी मेमोरी पावर को बूस्ट करना चाहते हो तो आपको कुछ नहीं करना, आपको इसके पत्ते लेने हैं और इसके फूल को लेना है। आप इसकी कली को भी ले सकते हो और जो ये फूल खिल जाते हैं आप खिले हुए फूल को भी ले सकते हो, दोनों चलेगा। इसके पत्तियों को और इसके फूलों को सुखा लें, सुखाने के बाद उनका पाउडर बना लें, महीन पाउडर। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखना कि जो पत्तियां होंगी और ये जो फूल होंगे, इन दोनों की क्वांटिटी इक्वल रखना, ठीक है। सुखाने के बाद आप सुखा लेना, फिर इक्वल क्वांटिटी दोनों की एक जगह रखकर आप उसे पीसकर उसका बारीक चूर्ण बना लेना। और उस चूर्ण को दोस्तों आधा चम्मच, एक चम्मच नहीं, ज़्यादा नहीं, जो नुस्खा है वो है आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम, आप दूध के साथ आप ले सकते हो। इससे आपकी जो मेमोरी पावर है इससे आपका बहुत अच्छा होने लगेगा और आपकी कंसंट्रेशन पावर जो है वो बढ़ेगी। और दोस्तों, हिबिस्कस के बहुत सारे फ़ायदे हैं, बालों में भी इसका उपयोग होता है, ताकत के लिए भी होती है, तो उसके बारे में मैं वीडियोस बनाऊंगा आगे। लेकिन जो इसका एक जो बहुत ही ख़ास प्रयोग है मेमोरी पावर के लिए, मेमोरी बूस्ट के लिए और याददाश्त को बढ़ाने के लिए, कंसंट्रेशन को बढ़ाने के लिए, ये बहुत ही अच्छा एक उपाय है, बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त उपाय है। इससे आप करोगे दोस्तों तो इसका ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। और ये बहुत ही सिंपल प्रयोग है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि दोस्तों मैं भी जो भी वीडियोज़ लाता हूँ, मैं सोचता हूँ कि बहुत रिसर्च करने के बाद, बहुत कुछ पढ़ने के बाद, बहुत कुछ रिव्यूज़ देखने के बाद और पूरी रिसर्च करके मैं कोई भी नुस्खा लाता हूँ आप लोगों को, ताकि वो नुस्खा बहुत ही सिंपल हो, बहुत ही साधारण हो, प्योर हर्बल हो, आयुर्वेदिक हो और आप लोगों को उसका पूरा फ़ायदा मिले। तो दोस्तों हिबिस्कस का ये जो प्रयोग है, हिबिस्कस के पत्ते और ये जो फूलों को मिलाकर आप सुखाकर पेस्ट बनाकर, ये पाउडर बनाकर आप इसका इस्तेमाल करोगे तो आपकी Memory power जो है बहुत अच्छी होने लगेगी। धीरे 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 आपको लगेगा कि हाँ, मुझे जो मेरा दिमाग है वो चीज़ों को पढ़ने के बाद याद याद रख रहा है और आपकी इंटेलेक्चुअल भी इससे काफ़ी अच्छी होने लगेगी। ये बहुत ही दोस्तों, ये देखने में सरल है, सस्ता है, सिंपल है, लेकिन ये बहुत ही तगड़ा और बहुत ही ज़बरदस्त आयुर्वेद का नुस्खा है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी ये बात अच्छी लगी तो वीडियोस को लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियोज़ आगे भी लाता रहूँगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।